उत्ख्षेपणं ततो अपक्षेपणं आकुंचनंत था प्रसारणंच गमनं करमान येतानि पंचच रमनं रेचनं स्यंद नोर्द ज्ज्वलन मेवच तिर्य गमनवप्यत्र गमनादेवल अभ्यते उत्ख्षेपणं और उसके बाद अपक्षेपणं आकुंचनंत था और उसी प्रकार आकुंचन प्रसारणंच और प्रसारण चौथा गमनं इस प्रकार से ये तानी पंच करमानी ये जो इस प्रकार से पांच करम नाम से माने जाते हैं तीसरा पदार से करम नाम का पदार वो पांच प्रकार के हैं उसे द्रविय नो प्रकार के हैं गुनद चोवीस प्रकार के हैं अब करम पांच प्रकार तो इतना ही चैसा दुनया में फोग सारे करम है प्रमनं, रेचनं, संदनं, ओर ज़ुआणे लिए वजा तेर ग्यमनं के अप्पी अपी के अउर हमी भीची ना सार दुन, ना हस, हस ला बोल, ना रो, ना सारा इसमी किरिया करम ना सौना है हमारे शिद्धानति मात्रमने हमारे ज्याय जर्शन के नुसार सगल ग्रियाओं का गमन में लागे कि सभी में क्या है सही विभागे लोग कुछ निए पांच में भी तो सही विभागी है तो शिप्धी का समझाने के लिए थोड़ा कि सद्फ्धान विजी लोग पॉर्पाक क्या लोग कर्म कर्म कते है तो शिप्धान कर्मक सम शिद्धान क कया सही उप्पर्प ग्रियां कर्मुए ऐधर थ्याइभत वृस्वा आघा जएवाय अञिए उबुआ आधने अख़ेपाण, आपचेपण नीचे गया किस फोगते हैं जो सियोग दो आयए, powiedzieć च्ंदरे करने सुभा आपने आखाएपग गया सुनियरन प्राइजाद, कईषन dependence, कपड़ेकी प्रसारन हो गया, यह वे से भाग के लग रहे जी नहीं, अलग है, तब कहेंगे बात सही आपका, यह शिश्यों के बुद्धी को समझाने के लिए, स्वा से दूर होने के नाम प्रसारने, स्वा के निकट लाने के नाम अकवंचने, स्वा से उपर जाने के नाम उत्खेपने, स्वा से निचे जाने के नाम अपक्षेपने, और स्वा निष्ट क्रिया को लेकर जो भी हम कर रहे हैं, वह सब गमन कोटी नाम है, यह शिश्य बुद्धी के लिए करके समझाएंगे, कर्माने विभजद है, उत्खेपना मिधी, कर्मों के विभाजन क्या जा रहा है, उत् प्रतिक्सित्द्दा, इसको अनमाने से वेसित्द करने के जुरूत नहीं है, यह शिश्य बुद्धी करने के लिए, अनमाने प्रयों करने को या उवस कता नहीं है, यह तकी ठीका देख लीजिए, थोड़ा थोड़ा, उत्खेपना मिधी लख्षन कर गहा है, पूर्थ द स्वेछ इस प्रकार से अधो देश स्वेगान कूल व्यापार हुआ प्रसारनमं उत्तर देश संयोगान को लो व्यापार हा गमरम पूरो पूर देश विभाग पूरवक उत्तर देश संयोगान को व्यापार करना गमरम सब जगे जहां संयोग होना है संयोगान को व्यापार करने का मतलब यह वक्रिया करने का मतलब है पहले विभाग कर नहीं पड़ेगा संयोग नाशको गुणो विभाग हा जब तक एक जगल के संयोग को नाशक करेंगे नहीं मने विभाग पैदानी करेंगे तो दूसरे देशों के संयोग को नहीं इसलिए संयोग का मतलब ही होते विभाग पुर्वकी करमानी मने करमत्व जाती विशेष्टानी ये तानी मन निरुक्त उत्क्षेपनादी नी निरुक्त उत्क्षेपनादी नी पंचेती करमत्वान उत्क्षेपनादी पंच अन्नितमत्व व्याप्यम इती व्याक्ति रूप निरनय लाभारतम पंच पत प्रयोगा व्याक्ति के सुर्व निरने करने के लिए इस लाब के लिए पंचत्वर संख्या पूर्व दिया पर कह दिया अनितम अत्तु कुड़े करके का नुद। विभाग वाक्या देव आपने किनाद उत्षेवण, अपक्षेवण, आखपचन, प्रसाण, गमन, विभाग वाक्या पूर्व दिया अनितने से अम गिनलेंगे अपने आप पांच समझ लेंगे विभाग वाक्या देव कर्म विभाग वाक्या देव पंचत रूपा संख्या लब्धा भवदी, तथा कि संख्या वाक्या पदा भावे उक्षेवण, गमन, अनितम भिन्नेश, इन अनितम से भिन्न। विडि जो गिनारा है, ब्रह्न अम्रेश नमादी, विन्नेश, कर्मत निशेद अप्रदिपातनात, तो में कर्मत कर निशेद नहीं हो पाएगा करमत्व स्यव करो यवभाचक उद शेपनत वादी गमनत तानत अन्यतम व्याप्यत निश्चयो नभवती करन यतरितर करमत्व तर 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 यह पंच के अन्यतमत्वी होना चाहिए जाहांजा करमत्व है वहा चरूर पांच में से एक धर्मी होना चाहिए अलग नहीं, ये बात कैसे सिद्धोगा कि दे पंच संक्या ना होता तो हम जान तो लेते इन साइदानती गुरूप से व्याक्ति नहीं बन सकते ये तस भिन निश्चे यस्च संक्या पुर्णे नहीं भवती इती भावा पंचत्तम अपक्षबुद्धि उषेता रुपम बुद्ध्याम इसका आगी आरा है वहीमस्तारस्मृति की अपक्षबुद्धि किसको करते कैसे होता है ब्रह्मन में थी ब्रह्मनम क्या है प्रसिध्धा अष्वादेश चक्राकार धावनम गोड हादि के चक्रा कार में गोमना यह ब्रम्ने यहां से निकले, घर से निकले गोम गाम कर वापस गर लोडते चक्र होगया कि नहीं हुआ इसी प्रकास रेचन पक्षणो गगनार प्रतिवियाम अवतर नम रेचन नीचे कि और ना वड़ान भरना ने उतरना उतरने कि ले रेचन श्यंदन मने जल से गति ही जल में जो गद तीदे करे क्रिया जर्यां उर्दु जलनम ये वन्नेर गति वन्निका गति है तिरे गमनम पवनादे सरपादेरवा गति ही ता देतानी करमाणी तु वो ये सारे करमं को भी गमनादेव लभ्यदे गमने अंतर भवन्ती तिरता गमनत्तम क्या है उत्षेपणादी चार से भिन्न होता हुआ पूर पूरदेश वाग पूरवक उत्र तुरदेशानुक स्नियोगानुकूल ब्यापार या क्रिया का नाम ही गमन है उसमें सब अंत्रवा हो जाएंगे करमान विवजदे या परिद्यक विवजदे कौन विवाजन कर रहा है विशनात बंजानन मुलकार हा उक ऐसे गटेगा वाक्यार दनर देश सरवानुक तो करमत्त वियाप्य उत्षेपनत्वाधी अवांतर धर्म प्रकारक ज्ञानान कूल व्यापारान कूल वर्त्मान कालिन कृतिमान एकत्वाश्रे मुलकार की थी बोध्याप मुलकार ने क्या किया है करमों का विवाजन किया करम का विवाजन करना विवाजन करना का मतलब गया उन्होंने विभाग करने किया उन्हों कूल कुछ व्यापार किया वो व्यापार बिना जाने समझे किया गया जान के क और वयापार जान के जल के वयापार शीदन ही वहां जब तंक कोई प्रहता नंदर से निन आख हो आत्मा जब अन्दर से आतम में प्रहत्म रूपा गुण में ईद्र होता है सरवान उगत क्या है करमत व्याप्य उख्षेपनत वादी आवांतर धर्म प्रकार का ज्यान है करम ज्यान ये करम है ये पांच जो है करम है ये ज्यान कैसा ज्यान है वो पता इस ज्यान में क्या का प्रकार है हमारा करमत प्रकार है केवल करमत प्रकार नहीं उख्षेपना दी अवान्तर धर्म भी इसमें प्रकार सरवगत करमत वियाब्य उथ autonomous अतवादी अवान्तर धर्म प्रकारिज़का ऐसा अग्यान किसके हैं है मिश्राद पंचानं के हरने हैं इसा ग्यान है आतमा में उनके आतमा में ज्यान है उस ग्यान की अनुकूल उन्होंने क्या किया व्यापार करना था अतेव उस व्यापार की अन्पूल उन्हे वर्तमान कारीन कृतिमान हो गए होग हुआ ऐसा कौन हुआ मुलगार और कितने हैं मुलगार एक है इसे कह दिया वर्तमान कारीन कृतिमान एकत्व आश्रयो मूल का रही थी बोदहा कर्मत्य जातिस्तो नित्य अवर्ति सत्ता साक्षा द्यापि जाती कर्मत्य जाती केसी है कहते नित्य अवर्ति से नित्यों में आस्वेथ है नित्य अवर्ति और सत्ता साक्षा द्यापि जाती सत्ता साक्षा दिल्याप जाती है कर्मत्व जाती है और ता नितिगोने परमानवादी उनमें कर्मत्व नहीं होता नितिगोने परमानवादी उनमें कर्मत्व नहीं होता उसे परमानवादियों में नरने वाला ऐसे घंज गया है दो चीज छूट गया भी है द्रवेत्व गुणत वट गया यह द्रवेत्व कहा है परमाणवाज द्रवेत्व भी है और नित्य गुणों में गुणत्व भी रहता है से नित्य और नित्य करने से सत्ता का व्याप पिजात्य तीन है सत्ता का साक्षा तरवेतों 3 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 तरवेतों 4 तरवेतों 3 तरवेतों 3 तरवेतों 3 तरवेतों 3 तरवेतों 4 तरवेतों 3 तरवेतों 3 तरवेतों 3 तरवेतों 3 तर अलेन घट तो एखा रहे है यह यह है रिखा रहे है वो सत्व किसी अंजी के पैर्शा से व्यापक नहीं है झाया वा पर जात्जय उत्वाइपियो के खाल, आपरजाति उए वा अपरजात्य बहुनिंगर में JES परपर जात्य झाया जाता है अदे सक्षा साक्षा जया प्रति जातः अवांत्र उनकी प्रंप्रय व्यापति जाति अधूर हो जाएंगे और जातिशब से जितने का अखंडो पादियां है अनिवर्त्व जादिगे प्रतिक्ष्य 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 प्रतिक तर्मद्धनेव बर्मक्त्वा बर्मक्त्वाली पंच विभाजक रुपई रपई गुतो नविभाजितम इति फलित वर्त्वारत हा कारे कारे जितरा सीधा है जब आपने परंचगमा करके उत्क्षवनत्वादी जातियों को लेकर पांच गिनाया और ब्रह्मनत्वादी को लेकर के भी करम होगा अब आप जातियों में संक्या बढ़ सकती है उसे भी इक तुम विभाचक धर्म के रुप में क्यों नहीं बाना पर Complete that पधर्म होगा भाचक धर्म भी जातियों को भाच्वाद्वादी में कमें बढ़ से उत्वाद्वाद्वाद्वा नहीं रातर सवर्य हादियों प्रह्मद्र पर्याकमिशन प्रkäशमा बात्तियों तुकिये ना गमनत्व सिध्या, सभी में गच्च तवार हो सकता है। आप भ्रमन कर रहे हैं तो भी गच्च तभी गच्च तवह सकते हैं। इतरे दातु भेद मातर से वहां गमनात्तक्र क्रिया में भेद नहीं दिख रहा हैं। आप ब्रमोपाद जट्षे पर धातू बना लिए जूए, है तो गमन क्रिया ही वो, पानी ने अनेग धातू बना दिया, और धातू का गमनात्व क्रिया का ही, विशेष स्वरुप अंग अलग अलग विभाजन करतन कर दिया है, इतने मात्र से क्रिया में भेद नहीं है वास् जो प्रकार है वो स्पस्ट मात्वर्वा है वो ब्रह्मन कर रहे हैं अब जा रहे हैं बोलते हैं कहां जा रहे हैं प्रशुटेगा ब्रह्मन के ले गए नहीं कहां गए नहीं पुचेंगी बरा आपको पता है ब्रह्मन के लेगे हमने गुम गरगाने वाले हैं वाकिंग करनी जो उननन देतल द्रामति और गच्छति में अंतर दीक रहा है। जुझ भ्रमती में फिर्ट करोड़ाया। जाल राम जाहन के ने प्रस्ट भाण करें है। इसे वहाँ प्रशन पूछते हैं कहा गए जो बहुत ही अर्चन्ठ होगा कि इसको तुरुद मिलना है तो पूछे कहा ब्रम्न करने करने किस दिशा में गए तो पूछे जाओ पूछे में गए हैं कि सड़कपर घुमने कें तो इसलिए क्या होगा है कि इन पर है सब गमन ही कियल व्याकरण कारण है सुवधार के लिए अभार करश्टी कोण से परस्पास बेद करदानी धात्व प्रिवकर कर दिया है एक अधिसी कारण से गमनत्व सिध्या भ्रह्मनत्वादी तिर्यक गमनत्तांत पंच धर्मानाम गमनत्व वयदिकरण अभावेना जा गमनत्व उससे भिनमत्व करण में रहने वाले नहीं है वो जिसमें गमनत्व वहाँ पर आप ये भ्रहमनत्व वाजवी देख सकते हैं इसलिए विभाज गत्त्व संभवाजी थी प्रशुटते नहीं एवाम एदी आयसे बात हैं उर्द्यो गच्च उर्दम गच्च थी उत्क्षयपण के लिए अधो गच्च थी अपक्षयपण के लिए अपक्षयपण के लिए वाजवी तम गच्च थी प्रवकरसरत्तां इती अनुगत्र प्रत्य ये न उत्क्षवनत्वा जनाम अपी गमन तुसिद्या उत्क्षवनत्वाज गमन त्वान्त पंच धर्मानाम परस्परवेदी करने अभावे न इवाज तोसंभवाद पंच दावी भागो अपी अनुपपन येव इदी चेन न पांच भाग करना भी आपके लोची दिने, वह भी पांच गमन कोटी में आ जाएं बात सही करें हो, तहिन हमें उस वीकार नहीं होता है क्यों? क्या करें? गौतम रिशी जी ने लिख दिया है न अब रिशी का वचन हम काटते हैं अपनी बुत्ती से रिशी जो लिख रहे हैं तो कोई प्रियोजन समझ की तो लिख रहे होंगे वो प्रियोजन हमारी दिमाग में ना आने से आम खंडम करते हैं क्या है? समझ मनी आए तो, कैंसर कर दो स्वतंत्रे चेन मुनिना उख्षेपनक्त्वादी गमनत्वांत पंचे धर्मीर विभाजना तस्य मुनेर नियोग पर्यनयोग अनर्हत्वाद स्वतंत रिच्छा वाले मुनी के द्वारा उत्षेपनक त्वारे गमन पुर्यंत पंच धर्मों को भी बाजना प्रिसूत्र में निर्मान कर दिया है और ऐसे मुनियों का उपर प्रस्ट पुछना अपने से क्यों किया प्रस्ट नहीं पुछ सकते हैं उसकी निंदा कर सकते हैं मुर्ख है समझे लिए भoid भैजनी को मिणे नियोग परिया न्रप उनर्फत्वा वहतुत्र मुनियोग परियनयोग अनर्फत्वा स्वसंत्य चस्यमुने ऐसे बना लेना पड़े यहां तो इनित्रित्य जान पुचिके न व्याक्या करते हुए स्वसंत्य चस्यमुने नियोग परियनियोग अनरत्पा ऐसे उसको घटा लेना पड़ता है नियोक कम अदल अब गया, उन पर प्रस्ट नहीं करना, रिशीन आजी कियो का, और परियोड़ें में निंदावी नहीं करना, वसुतस्तो, गतित्तम प्रकृते, उत्षेपनादी भिन्नत्वे सती, उत्तर देश सयोगानु को लो क्रियात्तम, वह भाज गताव अच्छेत गत अजल देंगे, उत्षेपनादी भिन्नत्वे चोड़ देंगे, तो उत्षेपन सब भिन्न होई जाएगा अपने आप, करमनों लक्षनन तो इत्यादी, संयोग भिन्नत्ति सती, संयोग आसमाय कारनत्त मिती, करम के लक्षन करने जा रहें, संयोग से भिन्न होता हुआ, संय